150,000 tech workers have been laid off in 2022 alone.
Amazon today announcing it's going to cut 18,000 workers.
आज की इस वीडियो के अंदर हमारे पास दो वॉचेज हैं। ये दोनों के दोनों वॉचेज का प्राइस बिल्कुल सेम है, फीचर्स सारे के सारे सेम है, लेकिन जो ये वाली वॉच है ना, ये Apple ने बनाई है एंड ये वाली जो वॉच है ये सैमसंग ने बनाई है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में अभी बताओ कि आप लोग कौन सी वाली वॉच को सिलेक्ट करोगे। अभी जाओ कमेंट सेक्शन के अंदर और मुझे बताओ कि आप लोग कौन सी वाली वॉच को सिलेक्ट करोगे। उसके बाद ही मैं इस वाली वीडियो को शुरू करूंगा। कर दिया कमेंट। अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि क्यों आज के टाइम के अंदर भी बहुत सारे लोग जो हैं, क्यों आज भी faang की तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड है, क्यों आज भी अगर उनके पास दुनिया जहान के सारे ऑफर्स आ जाए फिर भी वो लोग faang के अंदर जाना ही पसंद करेंगे। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं कि क्या आप लोगों को faang चूज करना चाहिए, इतनी ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए, डीएसए करना चाहिए, कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग करनी चाहिए एक सिंगल कंपनी के अंदर जाने के लिए, इतनी सारी चीज़ें आप लोगों को करनी भी चाहिए कि नहीं, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो अपने दोस्तों के साथ इस वाली वीडियो को जरूर से शेयर कर देना। आप में से बहुत सारे लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा हुआ है तो प्लीज सब्सक्राइब कर देना। एंड बिना देर किए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जब भी लोग faang की तरफ जाते हैं ना, तो उनके दिमाग में चार चीज़ें होती हैं, मेनली चार चीज़ें होती हैं, इनसे ज़्यादा चीज़ें भी हो सकती हैं। सबसे पहली जो चीज़ होती है वो होती है SAFER OPTION. आप लोगों को लगता है कि जो faang है ना वो बहुत ज़्यादा SAFER OPTION है। अगर मैं एक बार Microsoft, Google ऐसी किसी कंपनी के अंदर लग गया ना तो मैं वहां का राजा हूं, मुझे वहां से कोई नहीं निकाल सकता, मैं जैसा भी काम वहां पे करूंगा मुझे वहां से कोई नहीं निकाल सकता। बेसिकली आप लोग faang को गवर्नमेंट जॉब के साथ कंफ्यूज कर बैठे हो। आप लोगों को लगता है कि अगर आप लोग faang के अंदर चले गए तो किसी का बाप आप लोगों को नहीं निकाल सकता, लेकिन अगर आप लोगों ने लेटेस्ट न्यूज देखी है, आप लोगों को पता है कि अभी इंडस्ट्री के अंदर क्या चल रहा है, तब आप लोगों ने देखा होगा कि Microsoft, Google, Apple, Amazon, इन सब बड़ी बड़ी कंपनीज ने कितने बंदों को लेड ऑफ करा है। तो आप में से जितने भी बंदों को लग रहा था ना कि faang एक SAFER OPTION है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप लोग अगर Google जैसी कंपनी के अंदर भी लग जाते हो ना, वहां से भी आप लोगों को निकाला जा सकता है। अगर आप लोगों की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है, अगर कुछ इंडस्ट्री के अंदर क्रैश हो गया, मार्केट क्रैश कर गई है, तब भी आप लोगों को निकाला जा सकता है। तो ये वाली जो चीज़ है ये अपने दिमाग से निकाल दो कि अगर आप लोग faang के अंदर लग गए तो आप लोगों को वहां से कोई नहीं निकाल पाएगा, आप लोगों के लिए वो एक सेफ प्लेस है। ये सारी चीज़ें दिमाग से निकाल दो। उसके बाद जो दूसरी चीज़ है जो आप लोगों को लगती है वो है कि यहाँ पे जो faang होता है ना उसके अंदर सैलरी बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। वहाँ पे आप लोगों को एक एक डेढ़ डेढ़ लाख रुपए की सैलरी मिलती है, वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है faang के अंदर। क्या ये मैक्सिमम सैलरी है जो एक सॉफ्टवेयर डेवलपर अर्न कर सकता है? ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं है। अगर आप लोग फॉरेन स्टार्टअप्स की बात करो, अगर आप लोग फॉरेन कंपनीज की बात करो, अगर आप लोग Remote Work की बात करो ना, तब आप लोग इससे दो से तीन से चार गुना भी आसानी से कमा सकते हो। अगर आप लोगों ने faang के अंदर काम करने की सोची है ना, एंड अगर आप लोग उसको सिर्फ सैलरी के लिए ज्वाइन कर रहे हो, तब आप लोग सैलरी तो कहीं बाहर भी उससे ज़्यादा कमा सकते हो एंड कम एफर्ट के अंदर वहाँ पे ज़्यादा सैलरी आप लोग अर्न कर सकते हो। बहुत सारे यूट्यूबर्स ने भी इसके ऊपर वीडियोस बनाई है, ईशान भैया ने इसके ऊपर वीडियो बनाई है, आप लोगों की कुणाल भैया ने इसके ऊपर वीडियो बनाई है, लेकिन फिर भी हम लोग समझ नहीं पाते हैं कि जो faang है वो एक ट्रैप की तरह है। अगर आप लोग faang के लिए इतनी ज़्यादा मेहनत करते रहोगे ना, तब आप लोगों को कुछ भी अचीव नहीं होगा। आप लोग अगर एक कंपनी को माइंड में रख के चलोगे ना कि अगर मेरे को Amazon क्रैक करना है तो मेरे को Amazon ही क्रैक करना है, तब आप लोग उसके स्पेसिफिक स्किल्स को सीखोगे। एंड अगर आप लोग Amazon के अंदर due to some reason select नहीं हो पाए, तब आप लोग क्या करोगे? तब आप लोग फेल हो जाओगे एंड आप लोगों को कहीं पर भी जॉब नहीं मिलेगी। तो it's better कि आप लोग सबसे पहले जो भी अपनी डेवलपमेंट की स्किल्स है ना, डेवलपमेंट की स्किल्स पे आप लोग जॉब के लिए ट्राई करना शुरू करो। डीएसए बिल्कुल भी रिक्वायर्ड नहीं होता है। आप लोगों को क्या लगता है जो भी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के अंदर कंपनीज आती हैं वो सारी की सारी क्या सिर्फ डीएसए के बेसिस पे हायर करती हैं? जो भी आप लोगों की कॉलेजेस के अंदर कंपनीज आती है ना, वो सारी की सारी पढ़ाई वाले बच्चों को हायर करने के लिए आती है। अगर आप लोग अपने स्कोप को एक्सपैंड करोगे ना, अगर आप लोग खुल के देखोगे, एक कुएं के मेंढक की बजाय आप लोग समुद्र के मेंढक बनोगे ना, तब आप लोगों को समझ में आएगा कि ओहो, अगर मैं यहाँ पे फॉरेन के अंदर अप्लाई करता हूँ तो मैं यहाँ पे तीन से चार लाख रुपए महीना कमा सकता हूँ। अगर मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूँ तो मैं यहाँ पे आठ लाख रुपए महीना भी कमा सकता हूँ। आप लोगों के बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जो इसके बारे में बहुत ज़्यादा बात करते हैं। मैं कुछ यूट्यूबर्स के जो भी चैनल्स हैं उनके लिंक यहाँ पे डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दूंगा, जिसके थ्रू आप लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ में आएगा। Salary is not the reason जिसकी वजह से आप लोग faang के लिए इतनी ज़्यादा मेहनत करते हो। अगर आप लोग Google के अंदर काम करना चाहते हो ड्यू टू सैलरी, क्या आप लोगों को लगता है कि जो Google का पैकेज है, जो भी Google की सैलरी है वो बहुत ज़्यादा हाई है, अगर आप लोग उस रीज़न की वजह से Google के अंदर काम करना चाहते हो तो my friend आप लोगों को अपनी अपॉर्चुनिटीज़ को एक्सप्लोर करना होगा। आप लोगों को देखना होगा कि क्या क्या अपॉर्चुनिटीज आप लोगों को मिल सकती हैं। बहुत सारे स्टार्टअप्स हैं जो कि इनसे टू एक्स पैकेज आप लोगों को ऑफर करते हैं। उन सारी चीज़ों के बारे में भी आप लोगों को एक्सप्लोर करना होगा, आप लोगों को रिसर्च करनी होगी, तब जाके ही आप लोग अच्छे तरीके से पैसा अर्न कर पाओगे सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की फील्ड में। उसके बाद जो तीसरा रीजन है वो है HIGHER STATUS. आप लोगों को लगता है कि अगर मैं faang के अंदर एक बार लग गया ना तो मेरा स्टेटस बहुत ज़्यादा हाई होगा। अब आप लोगों को सोच रहे होगे कि मैंने वॉच का एग्जाम्पल क्यों दिया था। मैंने ये वॉच का एग्जाम्पल आप लोगों को इसीलिए दिया था क्योंकि जिन भी लोगों ने Apple की वॉच को सिलेक्ट किया है ना, तब आप लोग स्टेटस के लिए बहुत ज़्यादा मरते हो। आप लोगों को लगता है कि स्टेटस ही सोसाइटी के अंदर सब कुछ होता है। आप लोगों को लगता है कि स्टेटस के थ्रू ही आप लोग अपनी लाइफ को जी सकते हो। आप लोग Apple का फ़ोन खरीदते हो ताकि आप लोगों का स्टेटस सोसाइटी के अंदर हाई हो सके। ये सारी चीज़ें आप लोग इसलिए करते हो ताकि आप लोगों को इंपॉर्टेंस मिल सके। लेकिन जब एक जॉब रोल के अंदर आप लोगों को उतनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है, आप लोगों को उसके लिए इतनी ज़्यादा तैयारी करनी पड़ती है, आप लोगों को डीएसए करना पड़ता है, कॉम्पिटेटिव प्रोग्रामिंग करनी पड़ती है एक सिंगल कंपनी के अंदर जाने के लिए, जबकि आप लोग उसी के दूसरे राउट की तरफ से आप लोग कोई एक अच्छी कंपनी की तरफ जाके उससे ट्रिपल पैकेज अर्न कर सकते हो, तब आप लोग उन सारी अपॉर्चुनिटीज को बिल्कुल ही भूल जाते हो। ये चीज़ बिल्कुल ही गलत है। अपने स्टेटस को दिखाना गलत नहीं है, लेकिन अगर आप लोग अपने स्टेटस को ही सब कुछ मान लेते हो, अगर आप लोगों को लगता है कि Google के अंदर जाके मेरा स्टेटस हाई होगा तभी मैं Google के अंदर जाना चाहता हूँ, तो ये चीज़ आप लोगों को अपने दिमाग से निकालनी पड़ेगी। कोई भी कंपनी के अंदर अगर आप लोग जाओगे ना, वहाँ पे आप लोगों को सिर्फ पैकेज मैटर करेगा एंड जो भी आप लोगों की लर्निंग होगी ना वो सबसे ज़्यादा वहाँ पे मैटर करेगी।
उसके अलावा वहाँ पे कुछ भी मैटर नहीं करेगा आप लोगों के लिए। अगर आप लोग faang के अंदर जाओगे ना एंड faang के बंदों से पूछोगे कि वो उनका एक्सपीरियंस यहाँ पे कैसा है, उनकी सैलरी कैसी है, यहाँ पे हाइक कैसे मिलता है, तब आप लोगों को जो भी रियलिटी है ना उसके बारे में पता चलेगा, तभी आप लोग अपने जो भी डिसीजन है उनको अच्छे तरीके से ले पाओगे। faang में सिर्फ इसलिए मत जाओ कि सारे लोग वहाँ पे जाने की कोशिश कर रहे हैं। आईआईटी के अंदर भी सेम चीज़ होती है, बहुत सारे लोग आईआईटी के अंदर जाने की कोशिश कर रहे होते हैं, तभी हम लोग भी उसकी रेस के अंदर लग जाते हैं। वैसे ही faang की रेस भी यहाँ पे चल रही है जिसके अंदर सारे लोग भाग रहे हैं एंड हम लोगों को भी उस रेस के अंदर भागना है। आप लोगों को सबसे पहले अपने स्कोप को इंक्रीज करना है एंड देखना है कि मैं किस जगह फिट हो सकता हूँ। मैं अगर वेब डेवलपर हूँ, मुझे वेब डेवलपमेंट इतनी अच्छे तरीके से आती है तो मैं किसी स्टार्टअप के अंदर भी काम कर सकता हूँ। उस स्टार्टअप के अंदर मुझे डीएसए रिक्वायर्ड नहीं रहेगा, मेरे को एक अच्छा ऑफर वहाँ पे मिल सकता है। अगर मैं किसी फॉरेन स्टार्टअप के अंदर जाके काम करूंगा ना, वहाँ पे मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छी सैलरी मिल सकती है। आप लोगों को घर पे बैठ के काम करना है। Google के अंदर अगर आप लोग जाओगे ना तो वहाँ पे आप लोगों को इन ऑफिस काम करना पड़ता है, लेकिन अगर आप लोग स्टार्टअप्स के अंदर Remote Work के अंदर जाते हो ना, तब आप लोग घर पे बैठ के उतना सेम अमाउंट या फिर उससे डबल ट्रिपल अमाउंट भी आसानी से अर्न कर सकते हो। ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझनी पड़ेंगी। तो I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि मैंने ये वॉच वाला जो एग्जाम्पल है ये आप लोगों को क्यों दिया था। जो Apple वाले बंदे हैं ना वो थोड़े से सुधर जाओ, तुम थोड़ा सा देख लो, अपने स्कोप को इंक्रीज करके देख लो कि क्या आप लोग अपनी जो भी अपॉर्चुनिटीज हैं उन सबको एक्सप्लोर कर भी सकते हो कि नहीं। आप लोगों के पास अगर कोई भी एक स्किल है, एक पर्टिकुलर स्किल है जिसके अंदर आप लोग मास्टर हो, तब आप लोग उस स्किल के थ्रू बहुत ज़्यादा अच्छी अच्छी कंपनीज के अंदर जॉब क्रैक कर सकते हो। एंड अगर आप लोग स्टार्टअप्स के अंदर चले जाते हो ना एंड स्टार्टिंग के अंदर उन स्टार्टअप्स को ज्वाइन कर लेते हो, तब आप लोगों की जो भी ग्रोथ है ना वो बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाती है। मैंने खुद ने स्टार्टअप्स के अंदर काम करके देखा एंड मैंने खुद ने देखा है कि ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज आप लोगों को स्टार्टअप के अंदर बहुत ज़्यादा मिलती है। अगर आप लोग Google, Amazon जैसी कंपनीज के अंदर जाते हो ना तो वहाँ पे फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड से ज़्यादा एम्प्लॉइज होते हैं। वहाँ पे आप लोगों को अपनी जगह बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। लेकिन अगर आप लोग किसी भी छोटी कंपनी को ज्वाइन करते हो, किसी भी स्टार्टअप को ज्वाइन करते हो, किसी भी फॉरेन कंपनी को ज्वाइन करते हो, वहाँ पे आप लोगों के जो भी ग्रोथ के चांसेस है ना वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। एंड लॉन्ग टर्म के अंदर अगर आप लोगों को लग रहा है ना कि Google वाले इंजीनियर की सैलरी ज़्यादा है, लॉन्ग टर्म के अंदर आप लोगों की सैलरी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाती है। अगर आप लोग अपनी कंपनी के साथ लॉयल रहते हो ना तब ये चीज़ पॉसिबल हो पाती है। उसके बाद जो चौथा रीज़न है वो एक थोड़ा सा वियर्ड सा रीज़न है। आप में से बहुत सारे लोगों को लगता है कि मैं अगला सुंदर पिचाई बनूंगा। आप लोगों को लगता है कि मैं अगला पराग अग्रवाल बनूंगा, मैं अगला फेसबुक का सीईओ बनूंगा, मैं अगला टेस्ला का सीईओ बनूंगा। आप लोगों को ऐसा लगता है, जबकि रियलिटी कुछ और है। इन सब लोगों ने, सुंदर पिचाई हो गए, आप लोगों के सत्य नडेला हो गए, इन सब लोगों ने 20 से 30 साल वहां पे उस कंपनी के अंदर मेहनत की है, तब जाके उनको वो पोजीशन ऑफर हो पाई है सीईओ की। अगर आप लोगों के पास इतना ज़्यादा टाइम है ना, अगर आप लोग 20 से 25 साल वेट कर सकते हो उस पोजीशन पे जाने के लिए, तब आप लोग करो, तब आप लोग आराम से करो। आप लोगों को अगर Google के अंदर जाना है, Amazon के अंदर जाना है, कहीं भी जाओ, आप लोग वो चीज़ कर सकते हो।
लेकिन अगर आप लोगों को जल्दी सक्सेसफुल बनना है, अगर आप लोगों को चाहिए कि आप लोग 20 से 25 साल तक वेट ना करो, आप लोगों को जल्दी थोड़ी सी सक्सेस मिल जाए, तो FAANG is not the path. अगर आप लोगों को जल्दी सक्सेसफुल होना है ना, तब आप लोगों को खुद के लिए अपॉर्चुनिटीज एक्सप्लोर करनी पड़ेंगी। वो स्टार्टअप्स भी हो सकते हैं, वो आप लोगों को खुद का स्टार्टअप भी हो सकता है, आप लोग किसी भी Remote Work के अंदर काम कर सकते हो, आप लोग किसी भी फॉरेन कंपनी के अंदर काम कर सकते हो। आप लोगों का जो भी पाथ है वो सबका अलग अलग होगा, बट आप लोगों को उस चीज़ के बारे में एक्सप्लोर करना पड़ेगा। सिर्फ faang के पीछे मत भागो जस्ट because आप लोगों का स्टेटस बढ़ेगा, आप लोगों की सैलरी बढ़ेगी, ये सारे रीजंस के बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। अगर आप लोगों को अच्छे तरीके से कहीं भी किसी भी फील्ड के अंदर सक्सेसफुल होना है ना, तब आप लोगों को खुद से अपॉर्चुनिटीज को एक्सप्लोर करना पड़ेगा। अपना जो भी स्कोप है ना उसको थोड़ा सा इंक्रीज करना पड़ेगा, अपनी जो भी नजरिया है ना उसको थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा, तभी जाके आप लोग करेक्ट अपॉर्चुनिटीज को देख पाओगे, आप लोग उनको समझ पाओगे एंड तभी आप लोग आगे जाके लाइफ के अंदर सक्सेसफुल बन पाओगे। I hope आप लोगों को इस वाले वीडियो के थ्रू समझ में आया होगा कि क्यों faang आप लोगों के लिए एक अच्छा ऑप्शन नहीं भी हो सकता है। I hope आप लोगों को ये वाली वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इस वाले वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड मैं आप लोगों को मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।